पिछले 48 घंटे में इतना आक्रोश, इतने आहत लोग दिखे, जो भाजपाई मैनुफैक्चर्ड आक्रोश और आहत था, वो काफी चरम सीमा पर भी पहुचा अपना पिछले 48 घंटे में, मैं दो चार बाते धर्म के बारे में, और जो धार्मिक बाते हो रही हैं, उसके बार किसी ना किसी धर्म का अनुवाई है, धर्म के मूल्यों को लेके जीता है, धर्म के मूल्यों को लेके मानता है, तो जब धर्म व्यक्तिगत आस्था का विशह है, तो उसका इतना विभत्स, राजनती करण क्यों किया जा रहा है, क्या उसका इतना विभत्स, राजनती करण ह होना सही है यह पहले पहली बात मैं आपके सामने मुखरता से रखना चाहती हूं दूसरी जरूरी बात धार्मिक अनुष्ठानों का काम धार्मिक अनुष्ठानों को करने की विधी धार्मिक अनुष्ठानों को करने का तरीका धार्मिक लोग जो संबंदित हैं जो इसको करते हैं उन पर छोड़ देना चाहिए और यह सिर्फ मैं नहीं कह रही हूं या सिर्फ हम नहीं कह रहे हैं या यह तमाम लोग देश में नहीं कह रहे हैं यहीं कहना इस देश के चार संक्राचार्यों का है बहुत लोग जो आक्रोश हैं, जो आहत हैं, जो लगातार शोज कर रहें आपका कहा था यह आक्रोश? आप क्यों नहीं आहत हुए? जब हिंदू धर्म के सर्वोच, चार ग्यानी जिनको बोला जाता है जो चार शंक्राचारे हैं जब उन्होंने निर्णाय लिया कि वो योध्या नहीं जाएंगे यह अक्रोश क्यों नहीं आया यह आहत क्यों नहीं हुए वो धर्म भीरू कहा थे यह मैं जानना चाहती हूं शंक्राचारेों का अपमान या उनको ना बुलाने का जो गलत तरीका था इस पर क्यों नहीं लोग आक्रोशथ हो रहे क्योंकि बहुत सारे लोग जो नए नए धर्म भीरू बने हैं वो इस बात को नहीं मानते और यह शाद नहीं जानते हैं कि शंक्राचारेों का हिंदु धर्म में क्या महत्व है ये चारों हिंदु धर्म के स्थम्भ हैं आदिगुरु शंकराचारे ने चार मठों की स्थापना करी थी और उससे एक तरह से पूरे देश को जोड़ा था उत्तर में आपका जोशी मठ में पूर में आपका गोवर्धन मठ पूरी में स्थित दक्षण में श्रिंगेरी शार्दा मठ और पश्चिम में द्वारिका पीट और इन चारों शंकराचारियों ने निरने लिया है कि वह योध्या नहीं जाएंगे और इस पर कोई आक्रोश नहीं है क्या ये धर्म को आहत नह है हम कहां जाने से मना कर रहे है हम 22 तारिक को और ये बात हमारे अध्यक्ष ने कही है हम 22 तारिक को जो अयोध्या में मोदी जी के नाक के नीचे मोदी जी की प्रेजन्स और RSS संग के प्रमुक की प्रेजन्स में हो रहा है उसमें नहीं जा रहे हैं जहां हमारे शंकराचार हम जो विबत्स राजनीती की जा रहे हैं उसका इससा नहीं बनना चाहते हैं और यह भाजबा का राजनेती का आक्रोश और आहत होना आपको दिख रहा है ये देश का नहीं दिख रहा है ना ये हिंदू धर्म को मानने वालों का लिख रहा है